Jai Hind दोस्तों, क्या हाल है? उम्मीद करता हूँ आप सब लोग एकदम बढ़िया होंगे। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम कंपेयर करने जा रहे हैं boAt के Airdopes 170 को Boult Audio के Airbass X45 के साथ में। अब हालांकि इन दोनों की मैंने ऑलरेडी एक डिटेल अनबॉक्सिंग और रिव्यू वीडियो बना रखी है, मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक शेयर कर दूंगा, वहां पे जाके उनको एक बार चेकआउट जरूर कीजिएगा। लेकिन था क्या, आप दोस्तों ने मेरे से रिक्वेस्ट करी थी और एक तो रियल लाइफ के फ्रेंड में मेरे से पूछ रहे थे कि भाई इन दोनों का एक बार कंपेरिजन वीडियो बना दो, एक बार बताइए इन दोनों में से कौन सा ज्यादा बढ़िया है, कौन सा ज्यादा वैल्यू फॉर मनी है। रीजन क्या था कि इन दोनों का प्राइस एग्जैक्ट सेम है एंड स्पेसिफिकेशन भी ऑलमोस्ट सेम ही दे रखे हैं, इसलिए तो सोचा क्यों ना कंपैरिजन वीडियो इनके बारे में बनाई जाए। तो वीडियो में एंड तक हम लोगों के साथ बने रहिएगा दोस्तों, सारी की सारी चीजें करेंगे इसमें डिस्कस, इसकी साउंड क्वालिटी, इनकी डिजाइन और बिल्ड क्वालिटी, इसकी कॉल क्वालिटी, गेमिंग परफॉर्मेंस, हर चीज डिस्कस करेंगे इस वीडियो में। तो चलिए विदाउट वेस्टिंग टाइम करते हैं फटाफट से वीडियो को स्टार्ट। तो स्टार्ट करें अगर इनकी डिजाइन और बिल्ड क्वालिटी की, तो दोनों के दोनों ही यहाँ पे आपको मैट कलर की फिनिशिंग में मिल जाते हैं। चाहे मैं केस की बात करूँ, चाहे उनके अंदर के ईयरबड की बात करूँ, दोनों में ही आपको मैट कलर की फिनिशिंग मिल जाएगी और दोनों ही काफी लाइट वेटेड और बहुत ही हैंडी है, आपके एक हाथ में इजीली कैरी हो जाएंगे। तो चाहे आप उनको हाथ में कैरी करना चाहते हो, चाहे पॉकेट में, चाहे जीन्स की पॉकेट में, कोई भी तरह की दिक्कत आपको नहीं आने वाली है। केस की भी अगर मैं बात करूँ तो दोनों में ही प्लास्टिक यूज कर रखा है, लेकिन अच्छे क्वालिटी का प्लास्टिक यूज कर रखा है। ऐसे नहीं कि कहीं से मतलब लूज होने की आवाज हो रही हो या किसी कहीं से केस पिचक रहा हो, कुछ कर रहा हो। लिड वगैरह की बात करूँ, सारी चीजें एकदम बढ़िया आ रखी है यहाँ पे। इवन मैं अगर उनके ईयरबड की भी बात करूँ तो दोनों में स्टेम वाला डिजाइन दे रखा है और जैसे कि मैंने आपको बताया दोनों ही लाइट वेटेड है, तो काफी लंबे टाइम के लिए भी आप उनको यूज कर सकते हैं, आपको कोई भी तरह की दिक्कत नहीं आने वाली है। थोड़ा सा जो डिफरेंस दे रखा है वो खाली उनके डिजाइन और कलर ऑप्शन में दे रखा है, तो आपकी ये आपका पर्सनल प्रेफरेंस है कि आपको किस तरह का डिजाइन पसंद आता है, किस तरह का कलर पसंद आता है, उसके हिसाब से आप चूज कर सकते हैं। बाकी वैसे इन दोनों में कोई भी डिफरेंस नहीं है डिजाइन, बिल्ड क्वालिटी और फिटिंग वगैरह के बारे में अगर मैं बात करूँ तो। अब बात करें इनके स्पेसिफिकेशंस की, तो दोनों में काफी सिमिलर से स्पेसिफिकेशंस आपको मिल जाते हैं। दोनों ही यहाँ पे आपको 1499 के प्राइस में मिल जाएंगे। दोनों में ही आपको 13 एम एम का साउंड ड्राइवर मिल जाएगा। दोनों में लेटेस्ट ब्लूटूथ 5.3 आपको मिल जाएगा। दोनों में IPX की रेटिंग मिल जाएगी। दोनों में टाइप सी बेस्ड चार्जिंग का सपोर्ट मिल जाएगा। दोनों में ही एक डेडिकेटेड गेम मोड मिल जाएगा और दोनों में ही आपको एक ENC with quad mic का फीचर मिल जाएगा। बात करें अगर इनके डिफरेंसेस की, स्पेसिफिकेशंस के बारे में, मतलब स्पेशली जो एडवर्टाइज की है उनके हिसाब से, मतलब तो जो माइनस से डिफरेंस है वो सिर्फ इतना है कि जहां boAt में आपको IPX4 की रेटिंग मिल रही है, वहीं Boult Audio में आपको IPX5 की रेटिंग मिल रही है। जहां boAt में आपको 50 ms का लो लेटेंसी मोड मिल रहा है, वहीं Boult में आपको 45 ms का लो लेटेंसी मोड मिल रहा है। जहां boAt में आपको 10 मिनट के चार्ज पे 180 मिनट का प्लेबैक टाइम दे रहा है, वहीं Boult Audio में आपको 10 मिनट के चार्ज में 150 ms का एक वो दे रहा है, मतलब 150 प्ले मिनट का प्लेबैक आपको टाइम मिला। तो ये माइनस से थोड़े बहुत जो डिफरेंसेस है वो है, मतलब प्रैक्टिकल लाइफ में आपको इतने ज्यादा कुछ खास ऐसा फर्क आपको पता चलेगा नहीं 45 ms और 50 ms में या IPX4 में IPX5 में, इससे कोई इतना ना कोई ज्यादा कोई मेजर डिफरेंसेस नहीं है। तो अपने प्रेफरेंस के हिसाब से दोनों में से आप कोई भी एक चूज कर सकते हैं।
बात करें अब इनके साउंड क्वालिटी की, तो साउंड यहाँ पे आपको दोनों में ही बहुत ही गजब का मिलने वाला है दोस्तों। मैंने अपना सच बताऊं तो मैंने अभी इस प्राइस रेंज में जितने भी अभी तक टी डब्ल्यू यूज करके देखे, इन दोनों का मेरे को साउंड सबसे बढ़िया लगा है। यहाँ पे एकदम बढ़िया तरीके से आपको बैलेंस कर रखा है यहाँ पे। मतलब जैसे कईयों में होता है ना कि बेस ज्यादा हैवी होता है, वोकल का पता नहीं लगता। कईयों में ऐसा होता है कि वोकल तो आ रहे, बेस का बिल्कुल पता ही नहीं लग रहा। यहाँ पे आपको ऐसी कोई भी शिकायत नहीं आने वाली है। दोनों में एकदम बढ़िया आपको बेस मिल जाएगा, एकदम गजब का दुम दुम वाला जिसे कहते हैं। दोनों में आपको एकदम लाउड और एकदम क्लियर वोकल आपको पता मिल जाएंगे यहाँ पे आपको। तो साउंड के लिए अगर मैं बताऊं तो दोनों में से आप किसी को भी कंसीडर कर सकते हो, दोनों ऑलमोस्ट सेम ही दे रखा है। ऑलमोस्ट मैंने इसलिए कहा कि मेरे को स्लाइड सा थोड़ा सा Boult Audio वाला ज्यादा बेटर लगा। खाली साउंड की अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पे बेटर इन द सेंस कि उसमें जो बेस दे रखा है ना थोड़ा सा और ज्यादा मतलब बूस्ट करके दे रखा है। तो अगर सपोज आपको हैवी बेस पसंद है तो आप boult के साथ में जा सकते हो, अदरवाइज दोनों में से किसी भी एक को कंसीडर कर सकते हो। ऐसा कोई बहुत मेजर डिफरेंस नहीं दे रखा है यहाँ पे। अब बात करें इनके गेमिंग परफॉर्मेंस की, तो जैसे कि मैंने आपको पहले भी बताया था कि जैसे कि boAt में आपको 40 ms का गेमिंग मोड दे रखा है, जबकि Boult Audio में आपको 45 ms का एक गेमिंग मोड दे रखा है। लेकिन सच बताऊं, मैंने दोनों में गेम खेल के देखे, काफी सारे गेम खेल के देखे, छोटे मोटे भी खेल के देखे, हैवी गेम भी करके देखे, फुल ग्राफिक्स के साथ में भी मैंने जो खेल के देखे। यहाँ पे जो एक्चुअली जो वैसे एडवर्टाइज किया गया ना 45 और 50 के, तो सच बताऊं रियल लाइफ में या प्रैक्टिकल लाइफ में अगर करो तो आपको इन दोनों के बीच के डिफरेंस बिल्कुल पता भी नहीं लगेगा। दोनों में ही माइनर सा लाया गया, बहुत ही माइनर सा, लेकिन उसके अलावा भी दोनों में एकदम चाहे साउंड की सेपरेशन हो गई, ठीक है, चाहे लेफ्ट राइट वाली जो होती है, चाहे हम आपको कोई भी तरह की वॉइस कमांड हो गई, चाहे किसी के फुटस्टेप हो गए, आने जाने के हो गए, हल्का सा एकदम बढ़िया दोनों में एकदम परफॉर्मेंस मिल जाएगी आपको। माइनर सा लैग दोनों में ही आपको मिल जाएगा, लेकिन जो इन दोनों के बीच में कोई खास अगर डिफरेंस करना चाहूंगा तो वो आपको इतना प्रैक्टिकल लाइफ में नोटिस भी नहीं होगा, सच बताऊं तो। तो माइनर गेमिंग के लिए, कैजुअल गेमिंग के लिए सपोज आप खेलना चाहते हैं तो दोनों में से इनमें से किसी को भी आप चूज कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं आने वाली आपको। बात करें इनके कॉलिंग के परफॉर्मेंस की, तो यहाँ पे ये जो एक ऐसा फील्ड है ना कॉलिंग वाला, ये सिर्फ एक ऐसा सच बताऊं तो ऐसा फील्ड है जहां पे इन दोनों के बीच में एक्चुअल मेरे को जो डिफरेंस पता लगा, actual difference in the sense कि यहाँ पे क्या है कि कॉलिंग के बारे में तो मतलब मैं अगर सपोज सिर्फ आपको कॉलिंग के पर्पज से चाहिए या कॉलिंग अगर आपके लिए इंपॉर्टेंट है मतलब जैसे, तो इस केस में मैं आपको Boult Audio वाले तो बिल्कुल भी रिकमेंड नहीं करूंगा। उनकी मतलब कॉलिंग के लिए तो वो बिल्कुल ही मतलब मेरे को तो बहुत ही बेकार लगे सच बताओ तो। हालांकि दोनों में ही आपको क्वाड माइक दे रखा है, दोनों में ही एएनसी आपको दे रखा है, लेकिन उसके बावजूद उनकी ना कॉल क्वालिटी क्या बहुत ही धीमे आवाज आ रही है सुनाई देने में। आउटडोर कंडीशन के साथ साथ इंडोर कंडीशन में भी अगर आप उनसे बात करेंगे ना तो सामने वाले को बहुत ही ध्यान से आपकी आवाज सुननी पड़ेगी, इतनी धीरे आवाज आती है। मैंने वॉल्यूम भी फुल करके देख लिया था कि कहीं उसकी वजह से तो ऐसा नहीं हो रहा, वॉल्यूम भी मेरी फुल थी, हर चीज होती, मतलब रूम में भी मैं अकेला बैठा हुआ था, उसके बावजूद भी ना उनके आवाज बहुत ही ज्यादा धीमे आती है मतलब। तो कॉलिंग के लिए तो मेरे को वो वाले भी तो बिल्कुल बेकार लगे। वहीं दूसरी तरफ अगर मैं boAt की बात करूँ तो उनकी कॉल क्वालिटी भाई साहब बढ़िया मेरे को लगी इंडोर कंडीशन में और आउटडोर कंडीशन में भी, जहाँ पे क्राउड बहुत कम है वहां पे तो आपको किसी भी तरह की कोई दिक्कत नहीं आने वाली है। लाउड आपकी आवाज आएगी, सामने वाले को क्लियर कट आपके सुनाई दे देगी। हाँ, जहाँ पे भीड़ बहुत ज्यादा है, जैसे आप पब्लिक ट्रांसपोर्ट यूज कर रहे हैं या जैसे मार्केट प्लेस में जहाँ बहुत ज़्यादा भीड़ भाड़ वगैरह हो रही है वहाँ पे थोड़ी सी दिक्कत आएगी। लेकिन आपको जैसे कम क्राउडेड वाले एरिया में, जैसे पार्क में सुबह घूम रहे हैं, ऑफिस से बैठ के बात कर रहे हैं, घर से बैठ के बात कर रहे हैं, किससे छत पे घूमते हुए बात कर रहे हैं, अपनी कॉलोनी में घूमते हुए बात कर रहे हैं, तो वहाँ के कंडीशन में बोट वालों के बहुत ही गजब बढ़िया आपको मतलब परफॉर्मेंस मिल जाएगी, कोई दिक्कत नहीं आने वाली है। तो कॉलिंग का अगर सपोज आपको इंपॉर्टेंट है फीचर, अगर आपके लिए कॉलिंग मैटर करती है तो बोट के साथ में जाइए। वहाँ के केस में मैं Boult Audio को रिकमेंड नहीं करूंगा। इसके अलावा बाकी चाहे कोई भी फील्ड हो, दोनों में ऑलमोस्ट सेम टू सेम आपको दे रखा है, ऐसे कोई भी फाइव पैकेट नहीं हो रखी है यहाँ पे, कोई भी डिफरेंस नहीं दे रखा है यहाँ पे। तो ये थी हमारी आज की कंपैरिजन वीडियो बोट की एयरडोप 170 की Boult Audio की एयरबेस X45 के साथ में। इनकी सारी की सारी चीजें मैंने डिस्कस करके अपनी तरफ से बता दी है आपको, जो भी जिसका भी जो भी प्लस पॉइंट है, जो भी माइनस पॉइंट है, सारी चीजें मैंने अपनी तरफ से बता दी है। इसलिए इसके बावजूद अगर आपकी कोई भी कंफ्यूजन है, कोई भी आपकी क्वेरी है, कोई भी आपका सजेशन या फीडबैक आप मेरे को नीचे कमेंट के थ्रू पूछ सकते हैं। बाकी जो उनकी मैंने डिटेल वाली वीडियो बना रखी है वो मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में उनका लिंक दे दूंगा, वहां पे जाके उनको चेकआउट कर लीजिएगा। बाकी फिलहाल के लिए दोस्तों आज की इस वीडियो में इतना ही। वीडियो अगर पसंद आई तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, कमेंट करना और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में।